एकादशी की तिथि भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है और एकादशी का व्रत सभी व्रतों में सर्वोत्तम व्रत बताया गया है। आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी, जिसे इंदिरा एकादशी कहते हैं, इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये पितृपक्ष के दिनों में आती है। ग्रंथों में कहा गया है कि श्राद्ध के यानी पितृपक्ष के दिनों में भगवान विष्णु की पूजा करने से और एकादशी का व्रत रखने से पितरों की आत्मा को भी मोक्ष मिल जाता है और पितर भी तृप्त हो जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में आप जानेंगे आश्विन कृष्ण इंदिरा एकादशी की तिथि और शुभ मुहूर्त के साथ ही पूजा विधि और नियमों के बारे में। इस बार साल 2023 में 10 अक्टूबर मंगलवार के दिन इंदिरा एकादशी है और उदय तिथि के अनुसार इसी दिन एकादशी का व्रत रखा जाएगा और दशमी तिथि के नियमों का पालन 9 अक्टूबर सोमवार के दिन किया जाएगा। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 9 अक्टूबर सोमवार की दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट से और समाप्त होगी 10 अक्टूबर मंगलवार की दोपहर तीन बजकर नौ मिनट तक। अब जानिए एकादशी के दिन रहने वाले मुहूर्तों के बारे में। इस दिन सूर्योदय सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट, सूर्यास्त शाम छह बजकर दो मिनट पर, ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर उनचास मिनट से पाँच बजकर सैंतीस मिनट और इस दिन साध्य योग भी रहने वाला है जो कि सुबह सात बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद से शुभ योग प्रारंभ हो जाएगा। राहुकाल दोपहर तीन बजे से साढ़े चार बजे तक रहेगा। द्वादशी तिथि शुरू होगी दस अक्टूबर मंगलवार की दोपहर तीन बजकर दस मिनट से और ग्यारह अक्टूबर बुधवार की शाम पाँच बजकर सैंतीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। दोपहर तीन बजकर दस मिनट से ही हरिवासर का समय भी प्रारंभ हो जाएगा। ग्यारह अक्टूबर बुधवार को सूर्योदय सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट पर, सूर्यास्त शाम छह बजकर एक मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर उनचास मिनट से पाँच बजकर सैंतीस मिनट पर और हरिवासर का समय समाप्त हो जाएगा दस अक्टूबर मंगलवार की रात को ही आठ बजकर तीस मिनट तक। राहु काल का समय बुधवार को दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे तक होगा। आप एकादशी का व्रत खोल सकते हैं ग्यारह अक्टूबर बुधवार को सुबह छह बजकर छब्बीस मिनट से नौ बजकर पाँच मिनट तक और इस दिन शुभ योग रहेगा सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट तक। यदि शुभ योग में पूजा की जाए, उपवास खोला जाए तो एकादशी का व्रत जल्दी फलित हो जाता है और सभी शुभ फलों की प्राप्ति भी होती है। ekadashi vrat के नियमों का पालन दशमी तिथि से लेकर द्वादशी तिथि तक किया जाता है। दशमी तिथि को ही तुलसी पत्र तोड़कर रख लिए जाते हैं क्योंकि भगवान विष्णु के पूजन में अगर तुलसी पत्र ना हो तो उनकी पूजा और उनका भोग अधूरा माना जाता है। एकादशी के दिन विधि विधान से भगवान विष्णु का पूजन कर पीले फल, पीले फूल अर्पित करके शाम के समय यदि हो सके तो जागरण किया जाता है। शाम के समय भी व्रत की कथा पढ़नी और सुननी चाहिए। दिन भर उपवास रखकर अगले दिन द्वादशी तिथि को हरिवासर का समय बीतने के बाद जो शुभ मुहूर्त प्राप्त होता है, उसी शुभ मुहूर्त के अंदर अंदर शुद्ध सात्विक भोजन से, फलों से या फिर तुलसी पत्र और जल से या दही और चावल से भी आप अपना उपवास खोल सकते हैं। इन्हीं का भोग भगवान को अर्पित किया जाता है। इसके अलावा पंचामृत भी आप भगवान विष्णु को अर्पित कर सकते हैं। द्वादशी तिथि को व्रत खोलने से पहले दान देना जरूरी होता है। अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप मौसमी वस्त्रों का या फिर फलों का, दक्षिणा का दान किसी योग्य जरूरतमंद व्यक्ति को या फिर मंदिर में किसी ब्राह्मण देवता को भी दे सकते हैं। पद्म पुराण के अनुसार इंदिरा एकादशी का व्रत रखने वाले व्यक्ति के सात पीढ़ियों तक के पितर तृप्त हो जाते हैं, तर जाते हैं और इस एकादशी का व्रत करने वाला भी खुद मोक्ष प्राप्त करता है। आज के दिन भगवान विष्णु का विधिवत पूजन करने से वैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है और सभी पापों का प्रायश्चित भी हो जाता है। पुराणों में कहा गया है कि जितना पुण्य कन्यादान, हजारों वर्षों की तपस्या और उससे अधिक पुण्य एकमात्र इंदिरा एकादशी का व्रत रखने से बड़ी सहजता से मिल जाता है। इस महीने में खास तौर पर घी, दूध, दही या फिर अन्न का दान जरूर करना चाहिए। भगवान विष्णु के पूजन में अक्षत यानी चावल का प्रयोग नहीं किया जाता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सतयुग में इंद्रसेन नाम के एक राजा महिष्मती नाम की नगरी में शासन करते थे। इंद्रसेन भगवान विष्णु के परम भक्त और धर्मपरायण राजा थे और सुचारू रूप से राजकाज कर रहे थे। एक दिन अचानक देवर्षि नारद का उनकी राजसभा में आगमन हुआ। राजा ने देवर्षि नारद का स्वागत सत्कार करके उनके आने का कारण पूछा। तब देवर्षि ने बताया कि वह कुछ दिन पहले यमलोक गए थे। वहां पर उनकी भेंट राजा इंद्रसेन के पिता से हुई। राजन, आपके पिता ने आपके लिए संदेश भेजा है। उन्होंने कहा है कि जीवन काल में एकादशी का व्रत भंग हो जाने के कारण उन्हें अभी तक मुक्ति नहीं मिली है और उन्हें यमलोक में ही रहना पड़ रहा है। आप मेरे पुत्र, मेरी संतान से कहिएगा कि अगर वो आश्विन कृष्ण एकादशी का व्रत रखे और उसके पुण्य को मुझे अर्पित कर दे तो मुझे मुक्ति मिल जाएगी। तब नारद मुनि के कहने पर राजा इंद्रसेन ने विधि विधान से एकादशी का व्रत रखकर उसका पुण्य अपने पिता को अर्पित कर दिया। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी।